दोस्तों, मजबूरी में कई बार लोगों को लोन लेना परता है। लेकिन कई बार ऐसी परिस्थिती भी बन जाती है कि वे किस्त नहीं चुका पाते। इससे बैंक के लोन रिकवरी एजेंट उन्हें वसूली करने के लिए परिशान करने लगते हैं। और कई बार तो recovery isn't, गाली गलोज और हाथा पाई पर भी उतर आती हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसको लेकर reserve bank ने उन पर नकेल कसने के लिए नियमों को सक्त बना दिया है। RBI ने कहा है कि उनके regulatory दाइरे में आने वाली सभी entities को यह सुनिश्चित करना होगा कि collection isn't करजदारों को परेशान ना करें। इसके लिए reserve bank के governor शसी कांत दास ने हाल ही में कहा कि loan recovery isn't लोगों के साथ गलत बेभार करते हैं जो कताई सुईकार्य नहीं है। और इस बात को RBI ने अपने website पर जारी करके एक notification में कहा है कि वो recovery isn't के इन करतूतों से चिन्तित हैं। और regulator entities को यह सुनिश्चित करना होगा कि उनके agent करज की वसूली करते समय किसी तरीके के डराने धमकाने या फिर हाथा पाई वाली हरकते ना करें। इसके लिए केंद्रिय बैंक का कहना है कि recovery isn't को बार बार करज़दार को फोन भी नहीं करना चाहिए। लोन की recovery के बारे में करज़दारों को सुबह 8 बजे से पहले और शाम में 7 बजे के बाद फोन नहीं करना चाहिए। तो आईए अब जान लेते हैं कि लोन की किस्तों की वसूली करने के लिए अगर एजेंट आपको परिशान करे तो आप किस तरीके से उनके खिलाफ करवाई कर सकते हैं। रिजर्ब बैंक की गाइडलाइन्स के मुताबिक लोन रिकवरी एजेंट लोन की वसूली के लिए धमकी या फिर उतपीरन का सहारा नहीं ले सकते हैं। और इसमें मौक्षिक या शारीरिक दोनों तरह के उतपीरन को शामिल किया गया है। करज लेने वाले व्यक्ति को बार-बार फोन करना और परिशान करने की श्रेनी भी इसी में आता है। इतना ही नहीं लोन लेने वाले व्यक्ति के घर या फिर वर्क प्लेस पर बिना बताये जाकर रिस्तेदारों, दोस्तों या फिर करमचारियों को धमकाना और परिशान करना भी उतपीरन की श्रेनी में आता है। धमकी या फिर अभद्र भाशा का इस्तेमाल भी इसी दाइरे में आता है। अगर लोन रिकवरी एजेंट आपको परिशान करता है तो आपको सबसे पहले पैंक से इसकी सिकायत करनी चाहिए। और इसके लिए आपके पास उस रिकवरी एजेंट के द्वारा धमकाने वाली कोई ठोस सुबूत होनी चाहिए। इसके लिए बेहतर है कि अगर वो आपको फोन करके धमकाते हैं तो उनका फोन आप रिकॉर्डिंग मोड में डाल दें। या फिर अगर आपके घर पे धमकाते हैं तो इसकी कुछ रिकॉर्डिंग प्रूफ अपने पास रख लें। इसके बाद आपको सबसे पहले अपने बैंक जाकर इसकी शिकायत करनी चाहिए। आप अपनी परिष्थितियों के बारे में भी बैंक को बता सकते हैं और लोन रिपेमेंट की शर्तों में बदलाव का अनुरोध कर सकते हैं। और अगर 30 दिनों के भीतर बैंक आपके शिकायत का निप्टारा नहीं करता है तो आप बैंकिंग ओब्डस मैन से शिकायत कर सकते हैं। और साथ ही बैंकिंग रेगुलेटर आरबी आई को भी शिकायत की जा सकती है। रिजर्ब बैंक उस बैंक को ओडर दे सकता है और खास मामलों में बैंक के उपर जुर्माना भी लगा सकता है। अगर रिकवरी एजेंट कोई गैर कानूनी एक्शन लेता है यानि की हाथा पाई करता है या फिर कोई चीज उठा कर ले जाता है तो इसके खिलाफ पुलिश में भी सिकायत की जा सकती है। इसके अलावा कर्जदार के पास लोक अदालत और कंजूमर कोट में भी जाने का विकल्प खुला रहता है। तो अगर आपने भी लोन लिया है और रिकवरी एजेंट आपके साथ किसी तरह का दुर बेभार करते हैं तो इन बातों की जानकारी आपको होनी चाहिए। उमीद करता हूँ कि लोन लेने के बाद अगर कोई रिकवरी एजेंट आपसे दुर बेभार करता है तो उनसे कैसे निपटा जाए इस बारे में आपको प्रोपर इनफरमेशन मिली होगी। ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें ऐसे ही रोचक तत्थ और इनफरमेशन से भरी वीडियोज पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बिल के आइकन पे भी प्रिस कर लें।